Hey everyone, welcome to today's video. स्वागत है आप सभी का आज के लेक्चर में। सो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कृषि के बारे में, जो कि हमारा एक भूगोल का पार्ट है, geography का पार्ट है। तो हम यहाँ पे पढ़ रहे थे geography भूगोल, तो उसमें हमारा एक टॉपिक है जिसका नाम है एग्रीकल्चर, जहाँ से हमारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं एग्रीकल्चर के बारे में, कृषि के बारे में। तो देखिए, कृषि जो होता है वो भारत इकोनॉमी के प्राइमरी सेक्टर के अंदर आता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। कौन सा सेक्टर के अंदर आता है? प्राइमरी सेक्टर के अंदर आता है कृषि, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि ये इंडियन रोजगार है, मतलब भारत के रोजगार में कितना अपना कंट्रीब्यूशन करता है, तो ये करता है पचास परसेंट। कृषि जो है भारत के रोजगार में पचास परसेंट कंट्रीब्यूशन करता है। सबसे ज़्यादा जो रोजगार मिलता है वो हमें कृषि में ही देखने को मिलता है, इसीलिए इसको बैकबोन ऑफ इंडियन इकोनॉमी के नाम से जाना जाता है। तो कृषि को क्या कहते हैं? बैकबोन ऑफ इंडियन इकोनॉमी, क्योंकि ये इकोनॉमी में जो है वो फिफ्टी परसेंट अपना, सॉरी इकोनॉमी में नहीं, मतलब भारत के रोजगार में फिफ्टी परसेंट अपना शेयर करता है। बट इकोनॉमी की अगर हम बात करते हैं, टोटल इकोनॉमी में कौन सा सेक्टर है जो भारत के सबसे ज़्यादा अपना कंट्रीब्यूशन करता है, तो वो आता है सर्विस सेक्टर, ठीक है। अगर हम बात करें भारत के क्षेत्रफल के हिसाब से, क्षेत्रफल के हिसाब से भारत के इक्यावन परसेंट एरिया पर एग्रीकल्चर होता है। वहीं पे चौबीस परसेंट जो एरिया है वो बंजर है, इक्यावन परसेंट एरिया वन में आता है, फॉरेस्ट में आता है, और चार परसेंट जो एरिया है ये आता है चार गाह में, मतलब जहाँ पे घास वगैरह है, जहाँ पे जानवर चरते हैं, ठीक है। तो ये देखिए भारत का क्षेत्रफल कृषि के अंदर में कितना आता है, कितने, तो भारत के टोटल क्षेत्रफल के इक्यावन परसेंट पर कृषि होती है। अब कृषि के कितने प्रकार होते हैं तो वो हम बात करते हैं। देखिए कृषि के प्रकार, टाइप्स ऑफ क्रॉप, तो इनको दो हिसाब से बांटा गया है, दो प्रकार से इनको बांटा गया है। एक आता है on the basis of season, monsoon के आधार पर, और एक आता है on the basis of uses, प्रयोग के आधार पर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मानसून के आधार पर कृषि के बारे में, उसके बाद हम प्रयोग के बारे में बात करेंगे। तो पहली आती है खरीफ क्रॉप, खरीफ की फसल। खरीफ की फसल वो फसल होती है जो मानसून और वर्षा काल की जो फसलें होती हैं उनको खरीफ की फसल कहते हैं। ये बुवाई कब होती है, तो ये जून और जुलाई के महीने में बोई जाती हैं। अक्टूबर और सितंबर के महीने में इनको काट लिया जाता है, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अब बात करें खरीफ की फसलें कौन-कौन सी होती हैं, तो जैसे हो गया धान, चावल, बाजरा, मक्का, कपास, मूंगफली, तंबाकू, गन्ना, सोयाबीन, मूंग, तिल, जूट और अरहर। तो ये सारी किसमें आती हैं, ये सारी खरीफ की फसलें हैं।
अगली फसल आती है जिसका नाम है राबी, ठीक है। अगली फसल आती है जिसका नाम है राबी की फसल। तो राबी की फसल कब होती है? तो शीतकाल की फसल इसको कहा जाता है, जिसकी बुवाई होती है अक्टूबर नवंबर में। कब होती है? अक्टूबर नवंबर में होती है। और कटाई कब होती है? मार्च अप्रैल में होती है। अगर हम बात करते हैं शीतकाल की फसलें या फिर राबी की फसलें कौन-कौन सी होती हैं, तो ये हो जाता है गेहूं, जौ, चना, मटर, आलू, राई और मसूर। तो ये सारी की सारी राबी की फसलें हैं। नेक्स्ट आता है जायद की फसलें। तो जायद crops जो हैं इसको कहा जाता है ग्रीष्मकाल की फसलें। इसको क्या कहते हैं? ग्रीष्मकाल की फसलें कहते हैं। इनकी बुवाई कब होती है, कब इनको बोया जाता है? तो मार्च अप्रैल के महीने में इनको बोया जाता है और मई और जून के महीने में इसकी कटाई हो जाती है, ठीक है। अब कौन-कौन सी होती है जायद की फसलें? तो देख लीजिए यहाँ पे टमाटर हो गया, खीरा, कद्दू, लौकी और हरी सब्जियाँ। जो सब्जियों का टाइम होता है उसी को हम जायद मतलब ग्रीष्मकाल की फसल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो on the basis of season, season के हिसाब से कौन-कौन सी फसलें होती है? तो खरीफ की फसल होती है, रबी की फसल होती है और जायद की फसल होती है, जिसके बारे में हमने पढ़ लिया है। अब बात आती है on the basis of use. तो यूज़ के आधार पर, ठीक है, प्रयोग के आधार पर फसलें दो प्रकार की होती हैं। एक होती है कैश क्रॉप और एक होती है फूड क्रॉप, जिसको कहा जाता है कैश क्रॉप को कहते हैं नकदी फसलें। ऐसी फसलें जो बेचने के लिए ज-, उगाई जाती हैं उसको कहा जाता है कैश क्रॉप। जैसे बाजार बिक्री के लिए उगाई जाती हैं कौन-कौन सी, जैसे शुगर कैन हो गया मतलब गन्ना, कॉटन, रबड़, जूट, तंबाकू, चाय और कॉफ़ी। तो ये जो फसलें होती हैं ये हम बेचने के लिए उगाते हैं, सेल करने के लिए उगाई जाती हैं, तो जिसको कैश क्रॉप के नाम से जाना जाता है। एक होती है फूड क्रॉप, जो खाने के लिए, जो खाद्य फसलें होती हैं जो खाने के लिए उगाई जाती है, जैसे हो गया गेहूं हो गया, चावल हो गया, मक्का हो गया, बाजरा हो गया, ज्वार हो गया और तिलहन हो गया। अब आप कहेंगे खाने के लिए तो खाते तो हम शुगर कैन भी हैं, ठीक है, कॉटन को हम कपड़े बनाने में यूज़ करते हैं, तम्बाकू भी खाते हैं, चाय भी पीते हैं, कॉफ़ी भी पीते हैं, पर ये ऐसी हैं जिनको हम एक लार्ज क्वांटिटी में अगर उगाते हैं तो उनको हम अपने घर पर नहीं रख सकते हैं। चाय हम कितनी लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हुआ एक किलो लेते हैं या फिर दो किलो लेते हैं, सौ ग्राम लेते हैं, पचास ग्राम लेते हैं, पर लार्ज क्वांटिटी में हम इनको अपने घर पे ना तो यूज़ करते हैं और ना ही रख सकते हैं। इसलिए ऐसी फसलें होती हैं, इनको हम बेचने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है ना। तो इतना ही था कृषि में और फसलों के बारे में। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी होंगी। वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.